मित्रों नमस्कार, स्वागत है आपका Healthy khana में। मित्रों आज हम बनाने वाले हैं palak के साग और चने की दाल मिक्स। इस इन दोनों को मिक्स करके एक बढ़िया सी दाल बनाने वाले हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी है और स्वादिष्ट भी। इसके लिए मैंने 400 ग्राम palak लिया है और 200 ग्राम लगभग चने की दाल लिया है। उसे मैंने 2-3 घंटे पहले भिगो लिया था। हींग चाहिए हमें आधी छोटी चम्मच से कम, आधी छोटी चम्मच चाहिए हमें जीरा, दो लाल मिर्च लिया मैंने, लो दो तेज़पात लिया मैंने, एक मीडियम साइज टमाटर को छोटे टुकड़े में काट लिया है, एक मीडियम साइज प्याज को छोटे टुकड़े में काटा है, गरम मसाला लिया मैंने आधी छोटी चम्मच, नमक स्वाद अनुसार, धनिया पाउडर एक छोटी चम्मच, हल्दी पाउडर एक छोटी चम्मच और जीरा पाउडर आधी छोटी चम्मच। ये मसाले चाहिए। आप चाहें तो मसाले नहीं लें, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर और गरम मसाले की ज़रूरत नहीं भी है। अगर आप चाहें तो सिर्फ नमक और हल्दी से हम काम चला सकते हैं, लेकिन मसाले से दाल स्वादिष्ट बनेगी। तो देखते हैं प्रोसेस। अब कुकर को हमने गर्म होने के लिए चढ़ा दिया है। गर्म कुकर में हम लगभग एक से डेढ़ टेबल स्पून वेजिटेबल ऑयल डाल देते हैं और ऑयल को गर्म होने देते हैं। ऑयल जब तक गर्म हो रहा है, गर्म हो गया है ऑयल, अब हम इसमें जीरा डाल देते हैं। जीरा, हींग, जो भी फ़ौरन के लिए हमने सामान रखा हुआ था वो सब कुछ डाल दें इसमें और इसको इस तरह से चला दें। जीरा के चटकते ही तो इसमें हम टमाटर और प्याज डाल देते हैं। टमाटर प्याज डाल के फिर अच्छे से चला दें। इस तरह से इसे अच्छे से चला दें। आंच को मध्यम ही रखेंगे और जब तक प्याज नहीं हो जाता तब तक इसे इस तरह से भूनेंगे। जब तक ये पक रहा है दूसरी तरफ हम साग को काट लेते हैं। इस तरह से इसे पकड़ के एक चाकू से इसे छोटे टुकड़े में काटने हैं। छोटे बड़े टुकड़े हो अगर तो कोई दिक्कत नहीं है, मोटा मोटा हमें काटना है क्योंकि ये साग पूरा गल जाएगा अभी। बस इस तरह से आड़े तिरछे आप कैसे भी करके थोड़े छोटे टुकड़े कर लें आप साग के। इस तरह से काट लें आप सारे साग को। साग को हमने धो के रखा था, धो के ही साग को काटें क्योंकि कभी-कभी मिट्टी भी रहती है साग में। जैसा कि आप भी देख पा रहे होंगे प्याज का कलर चेंज हो गया है। तो इसमें हम सारे मसाले डाल देते हैं, जो भी मसाले हमने लिए थे, हल्दी पाउडर, नमक, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर और गरम मसाले, सारे कुछ एक साथ डाल देते हैं। इसमें डाल के इसे अच्छे से हम मिला देंगे और साथ ही आंच कम रहेगा क्योंकि हमें मसाले को फ्राई कर रहे हैं, तो आंच को कम ही रखते हैं और इस तरह से हम चलाते हैं इसे।
थोड़ी देर से चलाने के बाद हम इसमें दाल डालेंगे। अभी लेकिन थोड़ी देर पहले चला लेते हैं इसे। थोड़ा सा मसाला को मैंने भून लिया है। अब हम इसमें दाल डाल देते हैं। दाल को डाल के अच्छे से चला दें। इस तरह से इसे मिला दें। इस तरह से इसे मसाले को हमने अच्छे से मिला दिया। आँच को इसके साथ ही कम ही रखेंगे और इसे ढक देते हैं ताकि मसाले की खुशबू दाल में अच्छे से समा जाए और हमें एक अच्छी टेस्ट मिले। थोड़ी देर बाद हम ढक्कन को खोल के इसे अच्छे से फिर से चला देंगे। इस तरह से इसे चलाते रहें। एक बार हम और इसे एक मिनट के लिए ढकते हैं ताकि मसाले अच्छे से ढके हुए में पक जाए। इस तरह से एक मिनट के लिए और ढकते हैं, लेकिन कम आँच ही रखेंगे साथ ही। एक मिनट बाद इसे निकाल लिया। अब हमारा मसाला अच्छे से फ्राई हो चुका है और दाल भी उसके साथ अच्छे से फ्राई हो चुकी है। अब इसमें हम साग डाल देते हैं। साग डाल दें इसमें। आप देखेंगे क्वांटिटी कितनी ज़्यादा हो चली है दाल की, लेकिन घबराने की कोई बात नहीं है, साग अभी गल जाएगा। दाल से लगभग दोगुना हमने साग लिया है, इतनी ही क्वांटिटी आप भी रखिए। अब पूरे मिश्रण को अच्छे से मिला दें, इस तरह से इसे मिला दें। आप देखेंगे चलाते चलाते ही साग कितनी जल्दी गल जाती है। एक बार इसे हम अच्छे से चला के ढकेंगे ताकि क्वांटिटी और भी कम हो जाए, तो हम थोड़ा सा और फ्राई कर पाएँ। एक मिनट बाद लगभग इसे खोलेंगे। जैसा कि आप भी देख पा रहे होंगे क्वांटिटी बिल्कुल भी कम हो चली है साग की। अब इसे अच्छे से चला दें। अब हम इसमें पानी डाल सकते हैं, क्योंकि पहले हमें साग गलने के बाद ही हमें पानी डालना चाहिए, क्योंकि पानी का अंदाज़ा हमें मिलता है। साग गलने से पहले पानी का अंदाज़ा नहीं मिलता। अब दाल में जितनी आपको पानी चाहिए उतनी डाल दें। लगभग मैंने यहाँ पे 300 सौ एम एल पानी डाला है। दाल अगर आप पतली चाहें तो पानी ज़्यादा डाल दें। इसे चला दें अच्छे से। चला देने के बाद इसे ढक्कन बंद करें और एक सीटी तेज़ आंच पे और एक सीटी कम आंच पे, दो सीटी हम इसको लगाने वाले हैं। थोड़ी देर बाद सीटी लग चुकी है। अब हम आंच को कम कर देते हैं और एक सीटी लगने की प्रतीक्षा करते हैं। तो प्रतीक्षा करते हैं। थोड़ी देर बाद दो सीटी लगने के बाद अब हमने इसको खोल लिया है। जैसा कि आप भी देख पा रहे होंगे, दाल और साग बिल्कुल बन के तैयार है। अब हमें इसे थोड़ा सा मिलाना होगा दाल को। तो उससे पहले क्या करें आप, तेज़पात और मिर्च को दाल से निकाल लें और इसे हम मिलाएंगे। इस तरह हमने तेज़पात और मिर्च को निकाल लिया।
मिर्च के साथ भी आप इसे मिला सकते हैं, लेकिन मिर्च के साथ अगर मिलाएंगे तो दाल तीखा बहुत ज़्यादा हो जाएगा। अगर आप तीखा पसंद नहीं करते तो आप मिर्च निकाल के इसे मिलाइए। हमने मिर्च और तेज़पात निकाल लिया है। अब इसे दाल मथने वाले से अच्छे से मथ लें। इस तरह से इसे, इसे दाल को हम मिला देंगे। दो चार मिनट आप इस तरह मिलाएंगे, दाल आपकी मिल के तैयार हो जाएगी। जैसा कि आप भी देख पा रहे होंगे, दाल बिल्कुल अच्छे से मिल चुका है। इस तरह से आपकी टेस्टी और स्वास्थ्यवर्धक दाल बनके तैयार है। मिर्च को आप चाहें तो डालें फिर से या नहीं भी डालें। इस तरह की दाल आपकी बनके तैयार है। आप भी बनाएं इस प्रोसेस से दाल और अपने अनुभव हमें कमेंट में बताएं। मित्रों, अगर आपको हमारा विडियो पसंद आ रहा है तो हमारे चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। विडियो देखने के लिए मित्रों आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। इस प्रोसेस से आप भी दाल बनाएं और एंजॉय करें, अपने परिवार वालों को खिलाएं। धन्यवाद।